indian army recruitment rally 2020-21। नमस्कार दोस्तों, indian army की रैली भर्तियों का इंतजार करने वाले अभ्यर्थियों के लिए अब एक अच्छी खबर आ ही चुकी है, क्योंकि लगातार रिक्रूटमेंट रैलियां आ रही है लेकिन सेना रैली भर्ती है वो आपकी शुरू नहीं हो पाई थी इतने दिन। एआरओ और बीआरओ के द्वारा जो रिक्रूटमेंट रैलियां करवाई जाती है उनकी प्रोसेस कई लंबे समय से बंद पड़ी थी। ऐसे में सेना की तैयारी करने वाले अभ्यर्थियों को लगातार इंतजार हो रहा था कि आखिर कब तक सेना रैली भर्तियां शुरू होगी, क्या लंबे समय तक तैयारी करे या न करे, तैयारी करे तो कितने दिन बाद में हमारी रिक्रूटमेंट रैलियां शुरू होगी। तो दोस्तों इस बार कोविड को देखते हुए बहुत ही बड़ा बदलाव सेना रैली भर्तियों में करवाया जा रहा है। बिल्कुल दोस्तों, पहली सेना रैली भर्ती आपके शुरू हो चुकी है। बिल्कुल यहां पर अब आपको 40 से 50 अभ्यर्थियों के साथ ही एक बैच में दौड़ना होगा और काफ़ी ज़्यादा अच्छा महसूस कर रहे हैं क्योंकि कुछ अभ्यर्थी ऐसे हैं जिन्होंने कभी indian army की रेस पास नहीं की, वो भी अभ्यर्थी इस बार सेना रैली भर्ती में रेस पास कर पाएंगे। दोस्तों इसको लेकर संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में डिटेल से बताने वाले हैं। वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाला, आप वीडियो के अंत तक आप जरूर बने रहिएगा। साथ वीडियो को लाइक कर दे और चैनल पे अगर आप पहली बार आए हो और indian army की आगे आने वाली हर प्रकार की रिक्रूटमेंट रैली की अपडेट पाना चाहते हो, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लें। साथ में दोस्तों कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि आप कौन से राज्य से बिलोंग करते हो, ताकि आपके राज्य की भी कोई भी नई indian army की रिक्रूटमेंट रैली आयोजित की जाए तो उसकी जानकारी भी आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं रैली भर्ती की तैयारी करने वाले अभ्यर्थियों के लिए। बिल्कुल दोस्तों अब एक बैच में 40 से 50 अभ्यर्थियों को ही दौड़ाया जा रहा है। बिल्कुल, और यहाँ पर पूरा समय भी इस बार सेना रैली भर्तियों में दिया जा रहा है। काफ़ी लंबा समय हो चुका है सेना में भर्ती हुए हुए, क्योंकि लंबे समय से सेना भर्तियां बंद पड़ी है और सेना में लगातार जवानों की कमी चल रही है। भारत चीन तनाव, भारत पाकिस्तान तनाव के बीच सेना को जवानों की बहुत ही ज़्यादा जरूरत है। ऐसे में सेना के द्वारा अब ये तय किया गया है कि सभी राज्यों की जो एआरओ और बीआरओ के द्वारा रिक्रूटमेंट रैलियां करवाई जाती है वो अब शुरू की जा सकती है। लेकिन गृह मंत्रालय के द्वारा जो कोविड नाइन्टीन को देखते हुए गाइडलाइन जारी की गई है उसका पालन सभी एआरओ और बीआरओ की रिक्रूटमेंट रैलियों में करवाया जाएगा। यहां पर ग्राउंड में एंट्री करने से पहले सभी अभ्यर्थियों का यहां पर टेम्परेचर चेक किया जाएगा। उसके बाद ही अगर किसी अभ्यर्थी का टेम्परेचर ज़्यादा है तो उसको भर्ती प्रक्रिया के लिए यहाँ पर अप्लाई नहीं माना जाएगा, मतलब रनिंग के लिए आ, आगे नहीं भेजा जाएगा। जबकि नॉर्मल टेम्परेचर वाले सभी अभ्यर्थियों को ग्राउंड में एंट्री दी जाएगी और दो कैंडिडेटों के बीच में दो गज की दूरी का भी यहाँ पर ध्यान में रखा जाएगा। साथ ही सेल्फ डिक्लेरेशन आपको साथ में लेके जाना होगा, जिसमें साफ-साफ लिखा होगा कि मैं कोविड नाइन्टीन से ग्रसित न हूं, न ही कभी मेरे को कोविड हुआ है। ये सारी चीज़ें आपको लिख के लेके जानी होगी, तभी जाकर आपको सेना रैली भर्तियों में शामिल किया जाएगा।
आखिर दोस्तों सेना रैली भर्ती आपके शुरू होने ही जा रही है, अब आपको फिर से तैयारी शुरू कर देनी चाहिए अगर आप भी सेना में भर्ती होना चाहते हो। दोस्तों कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जल्दी से बता दें कि आप कौन से राज्य से बिलोंग करते हो, ताकि हम आपको ये बता सके कि आपके राज्य की रिक्रूटमेंट रैलियां कब शुरू होने वाली है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।